ओम शांति। आज 21 अगस्त 2023 आज की साकार मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है ज्ञान का। आत्मा सतोगुणी है, जिसमें पहला गुण ज्ञान का गुण है ना। आत्मा जो शरीर धारण करती है, ये शरीर आत्मा का जो इंस्ट्रूमेंट है, हर एक अंग इस शरीर का बहुत ही इम्पोर्टेंट है, हर एक का अपना महत्व है। अगर कोई एक अंग भी सही रीति से कार्य नहीं कर रहा है तो हमें और सारे काम करना डिफ़िकल्ट महसूस होता है। तो जैसे हमारे अगर नेत्र की बात करें, इस शरीर के अंदर जो नेत्र है, आंखें हैं, जिससे हम इस सारे संसार को देखते हैं, हर चीज़ स्पष्ट रूप से देख पाते हैं और इसीलिए हर कार्य सहज रूप से कर पाते हैं। अगर देखने की शक्ति न हो, आंखों के अंदर अगर रोशनी न हो, तो बाहर संसार में कितनी ही रोशनी हो उस व्यक्ति को दिखाई नहीं देता, क्योंकि उसकी नेत्र के अंदर रोशनी नहीं है, यानी कि देखने की शक्ति नहीं है। तो ये स्थूल नेत्र की बात, जिसके अंदर हम देखिए अगर रोशनी ना हो तो कुछ भी दिखाई नहीं देता है, जिससे हमारे काम की स्पीड पर फ़र्क पड़ता है, हमारे काम की क्वालिटी पर फ़र्क पड़ता है ना, और हम जितना अच्छा रिज़ल्ट प्राप्त करना चाहते वो भी नहीं कर पाते हैं। यहाँ पर बात अगर करें हम ऐसे ही हमारे सूक्ष्म नेत्र की, ज्ञान के नेत्र की, बाबा हम बच्चों को ज्ञान का नेत्र देते हैं, यानी कि मन के अंदर जो अज्ञानता का अंधकार है उसको दूर करते हैं। बाहर कितना ही चीज़ें हैं लेकिन रोशनी है, लेकिन अगर नेत्र में रोशनी नहीं तो कुछ नहीं दिखाई देता। इसी तरह से अगर मन के अंदर व्यर्थ नकारात्मकता का अंधकार है, अज्ञानता का अंधकार है, तो ज्ञान की कितनी ही बातें हैं उसे अप्लाई नहीं कर पाते हैं। एप्लीकेशन के लिए, उस ज्ञान की ताकत लेने के लिए अंदर में ना ज्ञान का प्रकाश होना ज़रूरी है। तो ज्ञान का नेत्र बाबा हम बच्चों को संगम युग पर आकर देते हैं, जिस रोशनी से हम अपने आप को शक्तिशाली भी बनाते हैं, हमारे कार्य करने की क्षमता भी बढ़ जाती है, हम सफलता भी प्राप्त करते हैं। अब ये नेत्र जो हमें मिला है ना, ये नेत्र हमें दूसरों को भी देना है, क्योंकि बाबा के हम बच्चे हैं, तो जो बाबा का कार्य वो हमारा भी कार्य है। जो बाबा ने हमें ज्ञान का नेत्र दिया वो हमें सबको देना है। स्थूल नेत्र तो कोई कोई ही दान करते हैं और वो भी शरीर छोड़ने के बाद कर सकते हैं ना। कोई सभी जो दान करते हैं नेत्र का वो लिमिटेड है, लेकिन ज्ञान का नेत्र ये तो हम कितनों को भी दे सकते हैं और हर एक के अंदर ना ज्ञान की रोशनी ला करके उनकी सद्गति का मार्ग पर चलने की, अग्रसर करने की शक्ति दे सकते हैं। तो हमें ऐसा ज्ञान का नेत्र का दान करना है। सारा दिन में है ना जो अज्ञान के अंधकार में भटक रही है आत्माएं, उन्हें ज्ञान के चक्षु दे, उनके जीवन में भी रोशनी लाएं। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।